सबसे बड़ा आलोचक कौन होता है? सबसे बड़ा आलोचक होता है इंसान खुद, और दूसरे का नहीं होता है, खुद का होता है। आप अक्सर देखते हैं कि कुछ इंसान अपने आप से बातें करते हैं और कुछ इंसान पॉजिटिव बातें करते हैं, कई बार खुद को इंस्पायर करते हैं। कुछ इंसान खुद की क्लास खुद ही लगा रहे होते हैं, उनकी टांग कोई दूसरा नहीं खींचता है, वो खुद की टांग खुद ही खींचते हैं। खुद के सबसे बड़े आलोचक होते हैं। खुद की आलोचना करने में उन्हें जैसे रस आता है। कोई भी काम करेंगे, कुछ भी करेंगे तो उसमें खुद की आलोचना वो खुद ही करेंगे। ये एक लेवल तक तो ठीक है, क्योंकि आपको पक्ष का पता चलता है कि आप क्या कर सकते हैं, इसमें क्या-क्या परेशानियां आ सकती है। लेकिन हर काम में आपका आलोचक जो mind है वो ज़्यादा उग्र हो जाए और कुछ करने ही नहीं दे, तो समझ लीजिए कि परेशानी की घंटी बज चुकी है। इससे बचना कैसे है, आज की इस वीडियो में जान लेते हैं। हेलो नमस्कार, मैं Psycho Guru राजेंद्र आज की इस अद्भुत साइको एजुकेशनल वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। खुद का आलोचक खुद बनना नहीं है, क्योंकि दूसरे लोग आपके आलोचक तो होते ही हैं, वो बताते रहते हैं। ऐसे में लोग भी आपके आलोचक हैं और खुद के आलोचक खुद बन गए तो आप कुछ कर ही नहीं पाएंगे, क्योंकि ये सेल्फ थॉट होते हैं, वो कहते हैं ना ऑटोमेटिक थॉट होते हैं, खुद जनरेट हो जाते हैं, आलोचना करते रहते हैं। इन थॉट्स को रैशनल रिस्पॉन्स के साथ बदल देना होता है। आपके मन में आता है कि लगता है कि मेरी जिंदगी में आप परेशानियां ही परेशानियां हैं, मैं कामयाब नहीं हो पाऊंगा। फिर दूसरा थॉट आएगा इसी क्रिटिकल, यार इतने प्रयास करके देख लिया, फायदा तो हुआ नहीं, अब छोड़ देते हैं, बस जिंदगी जी लेते हैं, जो दस पाँच बीस हज़ार की नौकरी है उसी में पड़े रहते हैं, क्यों रिस्क लेना खाम कहीं। इस तरह से आलोचक मन हावी होता होता आपको कुछ करने नहीं देगा। इसको जवाब देना है कि मैंने रिस्क लिया और मैं आगे भी लूंगा, एक बार फेल हुआ हूं, मैं हजार बार फेल होऊंगा, मैं करता ही जाऊंगा। तो ये आलोचक मन दब जाएगा और आपका कुछ करने वाला स्ट्रोंग mind है वो उग्र हो जाएगा। तो इस आलोचक मन को हावी ना होने दें, क्योंकि दूसरे नहीं रोकते इंसान को, इंसान खुद ब खुद रुक जाता है। आप देखिए कि इंसान वही आलोचना करेगा जो खुद का आलोचक है, जो खुद को आलोचना के घेरे में कभी रखता ही नहीं है, वो दूसरों की आलोचना नहीं कर सकता। तो दो बातें याद रखिए कि दूसरों को, दूसरों की आलोचना वही इंसान करते हैं जो खुद के आलोचक होते हैं, और जो खुद के आलोचक होते हैं वो खुद कुछ करते नहीं हैं, हमेशा कमियां निकालते रहते हैं। तो करना है, बस करने वाला बनना है, आलोचना त्याग करके खुद की आलोचना छोड़ देना है, बस करते जाना है। करते करते आप सीख जाएंगे और सब कुछ हो जाएगा और आलोचना धीरे धीरे दब जाएगी और सेल्फ एस्टीम हाई हो जाएगा। क्योंकि आज युवा रुक जाते हैं, युवा को रोकने वाला कोई दूसरा नहीं है, उनका खुद का वो आलोचक मन है। दूसरों के कारण हम जिंदगी में परेशान, हताश, असफल नहीं होते हैं, खुद के आलोचक मन के कारण होते हैं। ये बहुत बड़ी बात है। दूसरी बहुत बड़ी बात है, पहली कि दूसरों की आलोचना वही करता है जो खुद का आलोचक है। दूसरी बात कि हमें रोकने वाला कोई नहीं है, हमारा ये आलोचक मन ही है। तो दो बातें हमेशा याद रखिए इस वीडियो के द्वारा। अगर आप इस विषय में और अधिक जानना चाहते हैं, ऑनलाइन Psychology Guru टीम से बात कर सकते हैं। अगर आप बात करते हैं समाधान निश्चित मानिए। आप इन वीडियोज के लिए समय निकालते हैं और समय समय पर शेयर भी करते हैं, इसके लिए मैं Psychology Guru राजेंद्र आपका तहे दिल से ऋणी हूं।